Welcome to our channel GYAN LO। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Newlands Law Of octave. देखिए ये लॉ क्या कहता है। ये जो लॉ है 1866 में रिप्रेजेंट किया गया था, जो कि एक इंग्लिश केमिस्ट थे जॉन न्यूलैंड्स, उन्होंने इसे डिस्क्राइब किया था। तो उनके अकॉर्डिंग उन्होंने जितने भी एलिमेंट्स थे उस टाइम में उन्होंने उनको अरेंज किया, उन्होंने उनको अरेंज करना स्टार्ट किया एलिमेंट्स को लोअर एटॉमिक मास हाइड्रोजन से, यानी हाइड्रोजन से लेकर उन्होंने जो जितने भी एलिमेंट्स थे उन्हें अरेंज किया। और जो लास्ट एलिमेंट, सबसे पहला एलिमेंट हाइड्रोजन था और जो लास्ट एलिमेंट था वो था जेड आर, यानी कि थोरियम। उन्होंने यानी कि उस उनके टाइम में 56 एलिमेंट्स जो थे अवेलेबल थे और बाकी उस टाइम डिस्कवर नहीं हुए थे। तो उनके अकॉर्डिंग जो एलिमेंट्स की अरेंजमेंट थी इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग, उनके अकॉर्डिंग जो भी उन्होंने एटॉमिक मास थे उनके इंक्रीजिंग एटॉमिक एलिमेंट्स के इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग उन्होंने सभी एलिमेंट्स को अरेंज कर किया उनकी प्रॉपर्टीज़ के अकॉर्डिंग। और जिसमें उन्होंने बताया कि जो भी एट्थ एलिमेंट है, यानी कि 1 2 3 4 5 7 एट्थ, हर एक एट्थ एलिमेंट की जो प्रॉपर्टी है वो रिपीटिशन में होगी, रिपीटिशन में होगी, यानी रिपीट होगी, उन्होंने ये कहा था। और ये जो प्रॉपर्टी है आ, उन्होंने लॉ ऑफ octave के अकॉर्डिंग दी थी, यानी इसे बोला गया था लॉ ऑफ octave. और उन्होंने इनके म्यूज़िक स्केल पे अकॉर्डिंग उन्होंने इनको बताया था। तो इसे एक म्यूज़िक स्केल के अकॉर्डिंग रिप्रेजेंट किया गया था कि म्यूज़िक में सात सुर होते हैं, जैसे कि सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा, सात सुर होते हैं। और जो एट्थ है वो फिर सा होता है, यानी कि जो एट्थ एलिमेंट होगा उसकी प्रॉपर्टी सेम होगी फर्स्ट की तरह, ये उन्होंने इसमें बताया था। फॉर एग्जांपल सबसे पहले जो एक पार्ट मैं आपको रिप्रेजेंट कर रही हूँ लिथियम, फिर उन्होंने दूसरा दिया था बेरिलियम, ऐसे ही boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine.
ऐसे ही sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine. यानी ये first element, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, ये सेवन एलिमेंट है। तो ये first, second, third, fourth, fifth, six, seventh के बाद ये एट्थ एलिमेंट होगा यहाँ पे, ये nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, यानी कि सेवन्थ के बाद जो अगला एलिमेंट होगा, हर हर एक एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टी, नीचे यहाँ पे पोटेशियम और कैल्शियम, हर एक एट्थ एलिमेंट यानी कि फ्लोरीन के बाद सोडियम, सोडियम के बाद पोटेशियम, हर एक एलिमेंट की प्रॉपर्टी जो होगी वो आ, उस ग्रुप के अकॉर्डिंग सेम होगी। उन्होंने ये बताया था, यानी कि इन तीनों की प्रॉपर्टी सेम होगी, इनकी प्रॉपर्टी सेम होगी, इनकी प्रॉपर्टी सेम होगी, ये उन्होंने बताया था। इस तरह से उन्होंने इसको रिप्रेजेंट किया था। तो जो हर एक एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टी फर्स्ट वाले के इक्वल होगी। एग्जाम्पल के तौर पे जो इनका ओरिजिनल टेबल था, जो उनका ओरिजिनल टेबल था वो ये वाला था जो मैं आपको रिप्रेजेंट करूँ, ये वाला। इस टेबल में अब यहाँ देखिए सोडियम की बात करें, सोडियम जो है वो वो एक एट्थ एलिमेंट है, किससे? लिथियम से। क्योंकि लिथियम से काउंट करें कि one two three four five six seven eight, तो वो एक एट्थ एलिमेंट है जो कि लिथियम के नीचे आ रहा है। इसका मतलब है कि जो लिथियम और सोडियम की प्रॉपर्टी है वो सेम सेम है उनके लॉ के अकॉर्डिंग। लिथियम और सोडियम की प्रॉपर्टी नियर क्वाइट सिमिलर होंगी। ऐसे ही अगर हम नेक्स्ट टर्न देखें, कैल्शियम जो है वो मैग्नीशियम का एट्थ पार्ट है, यानी कि एट्थ नंबर पे आ रहा है। कैसे, वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए यहाँ पे है, ये है हमारे पास मैग्नीशियम। अब मैग्नीशियम से आगे eighth, one two three four five six, और यहाँ से one two three four five six seven eight, eighth number पे आ रहा है। मतलब कि मैग्नीशियम और कैल्शियम की प्रॉपर्टी जो होंगी वो भी नियर अबाउट इक्वल होंगी, इन दोनों की प्रॉपर्टी भी नियर अबाउट इक्वल होंगी। मीन्स टू से कि जो पूरा एक पूरा ग्रुप है ना, इसकी प्रॉपर्टीज़, इस ग्रुप में जो एलिमेंट है इन सब की प्रॉपर्टीज़ जो होंगी वो सिमिलर होंगी, जितने भी ग्रुप में ये हैं, हर एक ग्रुप की प्रॉपर्टी सिमिलर होंगी। और हर ग्रुप की, सिर्फ ग्रुप की बात हो रही है, सारे एलिमेंट्स की यहाँ पर बात नहीं हो रही है, ये रिप्रेजेंट कर रही हैं। तो ये था Newland Law Of octave. लेकिन इसकी कुछ लिमिटेशंस थी।
Newland law of octave है, इसकी लिमिटेशंस करेंगे। देखिए फर्स्ट लिमिटेशन ये है कि जो Newland Law Of octave है ये सिर्फ कैल्शियम तक ही एप्लीकेबल है। फर्स्ट जो है ये सिर्फ कैल्शियम तक, तक ही एप्लीकेबल है। जो हायर एटॉमिक नंबर के एलिमेंट्स हैं, जैसे कि कैल्शियम से हम आगे जाएंगे, उनके लिए ये एप्लीकेबल नहीं है। फर्स्ट इसकी लिमिटेशन ये है। सेकंड लिमिटेशन क्या है कि सेकंड है पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन की पोजीशन। देखिए हाइड्रोजन जो है फ्लो, उनको fluorine, chlorine, bromine, cobalt, nickel के साथ रख दिया है, जो कि प्रॉपर्टीज़, इनकी प्रॉपर्टीज़ के साथ हाइड्रोजन की प्रॉपर्टीज़ और इनकी प्रॉपर्टीज़ आपस में मैच नहीं करती हैं। तो हाइड्रोजन को फ्लोरीन, क्लोरीन के साथ रखा है जो कि जस्टिफाई नहीं करती है, इनकी प्रॉपर्टीज़ जो है वो जस्टिफाई नहीं करती है। थर्ड इसकी लिमिटेशन ये है कि न्यूलैंड ने दो एलिमेंट्स को सेम स्लॉट में फिट कर दिया, जैसे कि कोबाल्ट और निकिल को। और ये देखिए यहाँ पर भी दो दो एलिमेंट्स को सेम स्लॉट में रखा है। कोबाल्ट और निकिल को सेम स्लॉट में रखा है और कौन से कॉलम में रखा है जिसमें फ्लोरीन, क्लोरीन और ब्रोमीन है। और लेकिन कोबाल्ट और निकिल की जो प्रॉपर्टी है वो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन से थोड़ी सी अलग है, और जो आयरन है उसको इसके साथ नहीं रखा, ठीक है। आ, तो जबकि आयरन को इसने अलग कर दिया, ये रहा है आयरन, आयरन को कोबाल्ट और निकिल से अलग कर दिया है। तो ये भी जो है ये भी ठीक नहीं है इस टेबल में। तो जो Newland Law Of octave है सिर्फ लाइट एलिमेंट, जो हल्के एलिमेंट्स हैं, कम एटॉमिक मास हैं, उनके लिए ही ठीक है। और फिर बाद में क्या हुआ था कि इनको ये, ये जो क्लासिफिकेशन है वो रिजेक्ट कर दी गई थी। उसके बाद आया था हमारे पास मेंडलीव्स पीरियोडिक टेबल, जो कि मेंडलीव्स ने बनाया था, वो हम नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे। Thank you, thank you video देखने के लिए। और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.